आपका मेरे नए वीडियो में स्वागत है। हम Kam Padhe Likhe log या अनपढ़ लोग, पाँच दस क्लास पढ़े लिखे लोग, काम हम लोग सही तरह से चूज नहीं करते हैं। काम का चुनाव अच्छी तरह से नहीं होता है, इसलिए हम लोग अच्छे पैसे नहीं कमा पाते हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है जो चौथी, पाँचवीं, दसवीं तक पढ़े हैं, आठवीं तक पढ़े हैं, आज वो फोरमैन बन गए हैं, सुपरवाइज़र बन गए हैं और बढ़िया पैसा कमा रहे हैं। <clears throat> तो वो लोग क्या किए कि काम अच्छा चुने हैं, वो कहीं ऐसे वैसे टाइम पास नहीं किए, वो समय पे अपना समय का ध्यान रखा और समय पे अच्छा काम सीखा जिस काम में तरक्की हो। यहाँ देखिए बहुत सारे लोग हैं जो इधर में हेल्पर में आए, उसके बाद उसको जोड़ घटाव गुना भाग इतना ही आता है उन लोगों को, हिसाब किताब कैलकुलेटर से कर लेते हैं इतना, बाकी सब ऊपर वाला सुपरवाइज़र है, इंजीनियर है, वो सब लोग बता देते हैं और अच्छा चालीस पचास साठ हज़ार रुपया वो महीने के विदेश में कमा लेते हैं। कोई फीटर है, कोई फैब्रिकेटर है, तो वो लोग लाइन अच्छा चुने हैं। अब देखिए उधर इंडिया में बहुत सारे लोग हैं जो पढ़े लिखे हुए और धागा मिल में लग गए हैं और मशीन चलाते हैं, चौदह पंद्रह हज़ार बीस हज़ार मिलता है, उसी में उन लोगों को गुजारा करना पड़ेगा, क्योंकि वो लोग अपना समय गंवा दिए उसी काम में। वो लोग उस काम में समय गंवा दिए, अब उस काम में Salary तो बढ़ नहीं रहा है। आप काम सही चुनिए, आप पाँच दस क्लास पढ़े हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप परदेश आइए तो ऐसा काम देखिए, ऐसा काम सीखिए जो टेक्निकल हैंड हो, उसमें आप आगे बढ़ेंगे। आप देश से लेकर विदेश में जा कर के बढ़िया पैसा कमा सकते हैं। आपके पास दिमाग होना चाहिए, अपना दिमाग लगाइए और बढ़िया काम सीखिए जिसमें तरक्की हो। पहले शुरू में इन सब कामों में क्या है कि शुरू में बहुत मेहनत होता है, लोहा ढोना पड़ता है, बहुत मेहनत होता है, इसलिए आदमी कोई एम्ब्रॉयडरी का काम शुरू कर देता है, कोई धागा मिल में चला जाता है। जैसा ही लोहा लाइन में, इस सब लाइन में बहुत मेहनत है। तो आप शुरू के मेहनत से मत घबराइए, आगे चल के आपको पैसा ज़्यादा अगर कमाना है तो शुरू में मेहनत कीजिए। आप शुरू में मेहनत करेंगे तो आगे चल के आप बढ़िया पैसा कमाएंगे। एक एक फैब्रिकेटर है, एक एक अच्छा जो वेल्डर है, टीग एंड आर्क पाइपिंग मारने वाला, वो महीने के अस्सी हज़ार, पचा-, पचासी हज़ार, नब्बे हज़ार, लाख लोग, एक एक लाख रुपया, उससे भी ज़्यादा लोग कमाते हैं इधर विदेश में।
तो क्यों कमाते हैं? वो शुरू में बहुत मेहनत किए हैं, शुरू में मेहनत किए हैं, उसका परिणाम आज मिल रहा है। उनके साथ में कोई आया सूरत, गुजरात, बम्बई में और एम्ब्रॉयडरी में लग गया और वो लोहा लाइन में चले गए। एम्ब्रॉयडरी में जो लगा आज वो वही वो पंद्रह बीस हज़ार रुपया कमा रहा है। वो लोहा लाइन में गए, वो वेल्डर बने, फैब्रिकेटर बने, कॉलम टेक्नीशियन बने, इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन बने। आज वो महीने के पचास हज़ार प्लस कमा रहे हैं, उधर वो बीस हज़ार कमा रहे हैं। तो आप शुरू में मेहनत करने से मत घबराइए, आप आइए तो काम देखिए कि किस काम में हमारा तरक्की होगा। देश से लेकर विदेश तक कौन सा काम ऐसा सीखे कि आगे चल के हमको बढ़िया फ़ायदा हो। तो आप मेहनत से मत घबराइए और काम सीखिए, चुनाव कीजिए काम का बढ़िया, काम का चुनाव बढ़िया होगा। और एक काम में रहिए, काम बार बार बदलेंगे तो आप हेल्पर का हेल्पर ही रह जाएंगे। आप काम पकड़ लिए, उस काम में मेहनत से काम कीजिए और आगे बढ़िए। आप आगे बढ़िए, अपने परिवार को खुशी से चलाइए। शुरू में थोड़ा मेहनत कीजिए, मैं यही बताना चाहता था, शुरू में मेहनत कीजिए और आगे बढ़िए। आगे भी मैं वीडियो बनाते रहूँगा। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो पर लाइक कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद।